नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा CAMS और Groww Mobile app के थ्रू यदि आप कोई म्यूचुअल फंड खरीदते हैं तो आपको क्या फ़ायदे मिलते हैं और कहां आपको सबसे अधिक फ़ायदा मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों जान लेते हैं CAMS के बारे में। तो CAMS का जो फुल फॉर्म है computer management service private limited. तो इसकी स्थापना दोस्तों वर्ष 1988 में सॉफ्टवेयर के विकास के ऊपर ध्यान केंद्रित करने के लिए की गई थी। हालांकि 1990 के दशक में जैसे म्यूचुअल फंड बिजनेस जो है शुरू हुआ तो इन्होंने जो है अपना फोकस जो है म्यूचुअल फंड बिजनेस के ऊपर स्टार्ट कर दिया और ये उसके बाद बन गए दोस्तों रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट, यानी कि जो, जो भी म्यूचुअल फंड में लेन देन होता है या जो इनकी केवाईसी है वो सब ये मैनेज करते हैं। Groww भी दोस्तों एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन है और साथ ही इसकी वेबसाइट है। तो इसके माध्यम से आप जो है म्यूचुअल फंड, शेयर मार्केट और डिजिटल गोल्ड को बहुत आसानी से खरीद या बेच सकते हैं। इस एप्लीकेशन के ज़रिए दोस्तों आपने जितने भी इन्वेस्टमेंट किए हैं, चाहे वो म्यूचुअल फंड में है, शेयर मार्केट में है या डिजिटल गोल्ड में है, आप उन्हें एक ही डैशबोर्ड के ऊपर देख सकते हैं। दोस्तों एक छोटा सा कंपैरिजन करते हैं तो CAMS के थ्रू आप सिर्फ 17 एएमसी म्यूचुअल फंड के फंडों को आप बाई, रिडीम या स्विच कर सकते हैं, जबकि Groww के थ्रू आप जो है सारे एएमसी म्यूचुअल फंड के फंडों को बाई और रिडीम कर सकते हैं। दोस्तों Groww के थ्रू आप जो है स्विच नहीं कर सकते हैं, जबकि ये ऑप्शन आपको CAMS के थ्रू मिलता है। आप एक फंड से दूसरे फंड में जो है आसानी से स्विच कर सकते हैं। अगला दोस्तों इसके प्रो और कॉन्स देखते हैं। CAMS में दोस्तों आप यदि जो भी सत्रह एएमसी म्यूचुअल फंड कंपनियों में आपने निवेश किया है तो वो ऑटोमेटिक आप उसे CAMS में देख सकते हैं, जबकि Groww में, Groww के थ्रू आपने जितने भी फंड बाई किए हैं वो आप Groww के अंदर देख सकते हैं, चाहे फंड हो, शेयर हो, चाहे डिजिटल गोल्ड हो। तो दोस्तों CAMS में अकाउंट का कोई चार्जेस नहीं है और Groww में भी अभी तक कोई चार्जेस नहीं है। CAMS के ऊपर सिर्फ आप म्यूचुअल फंड में निवेश कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे आपको कोई डीमेट अकाउंट की सुविधा नहीं मिलती, जबकि Groww में आप डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। CAMS में सिर्फ म्यूचुअल फंड के ऊपर आप जो है निवेश कर सकते हैं, जबकि Groww के थ्रू आप म्यूचुअल फंड, स्टॉक्स, गोल्ड और यूएसए स्टॉक के ऊपर भी आप निवेश कर सकते हैं। Groww के ऊपर दोस्तों आपको स्टेटमेंट के बहुत सारे ऑप्शन नहीं मिलते, जबकि CAMS के ऊपर आप बहुत तरह के स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, वो मैं अभी आगे वीडियो में आपको बताऊंगा। CAMS का दोस्तों कोई एएमसी चार्जेस नहीं है। आप इसमें लॉगिन करते हैं, इसका मोबाइल ऐप आप यूज करते हैं, आप इसकी वेबसाइट वेब पेज से यूज करते हैं तो आपको कोई चार्जेस यहाँ पे नहीं देना है, कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस नहीं है। Groww ऐप का भी अभी तक कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस नहीं है।
आगे दोस्तों ये ले सकता है, वो डिपेंड करता है इनके मैनेजमेंट के डिसीजन पे। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ ऑप्शन पे आप स्टार देख सकते हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पे आने वाले टाइम पे चार्जेस ये ले सकते हैं, या जैसे स्टॉक्स, गोल्ड या यूएसए स्टॉक में आप Groww के थ्रू निवेश करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ चार्जेस लगता है जो कि नॉर्मल या बहुत मिनिमम चार्जेस हैं। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि CAMS के थ्रू जो है आपके पास जो है स्टेटमेंट निकालने के बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। CAMS के थ्रू आपने जितने भी म्यूचुअल फंड एएमसी कंपनियों में निवेश किया है, चाहे वो CAMS के अंडर आते हैं या नहीं आते हैं, उनकी भी आप स्टेटमेंट यहाँ पे निकाल सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा सी ए एस प्लस CAMS, साथ ही दोस्तों आप सिंगल पोर्टफोलियो का भी यहाँ पे स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। कैपिटल गेन और लॉस आपको कितना हुआ उसका स्टेटमेंट निकाल सकता है। ट्रांजेक्शन की डिटेल स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। पे इन पे आउट आपने कितना किया उसका आप स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों एग्जिट लोड कितना आपको पड़ा उसका भी आप यहाँ पे स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों CAMS का मोबाइल ऐप आपको कुछ इस तरह से दिखता है और वहीं यदि Groww की बात करें तो Groww का भी जो आप मोबाइल ऐप देखेंगे तो वो भी इस तरह का है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो थी जहां पे मैंने CAMS और Groww mobile app के बारे में बताया था। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलता रहे। धन्यवाद।